हेलो नमस्कार, मैं सतपाल पांचाल स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। और आप देख रहे हैं डिजिटल कंप्यूटर इंस्टीट्यूट। और अभी चला हुआ है हमारा Tally Prime Course. ये Tally Prime Course का लेसन नंबर टेन है। लेसन नंबर एट और नाइन में हमने आपको सेल वाउचर और परचेज वाउचर समझाया है और आज हम आपको इस वाले लेसन में सेल रिटर्न और परचेज रिटर्न आपको करके दिखाएंगे। यदि आप जानना चाहते हो कि सेल रिटर्न की एंट्री किस प्रकार होती है, कौन से वाउचर में सेल रिटर्न की एंट्री की जाती है, ये सब जानने के लिए आप इस लेसन को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें। चलो हम देख लेते हैं कि सेल रिटर्न की एंट्री करने के लिए हमें किन किन बातों का ध्यान रखना होगा। देखो, सेल रिटर्न और परचेज रिटर्न दोनों की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पर। इसी लेसन में हम आपको सेल रिटर्न और परचेज रिटर्न दोनों करा देंगे। देखो, जब भी सामान वापस होता है, जब भी सामान किसी भी रीजन की वजह से वापस होता है, उसे हम सेल रिटर्न या परचेज रिटर्न कहते हैं, चाहे वो बेचा गया हो चाहे वो खरीदा गया हो। मतलब अगर आपने सामान बेच रखा है वो वापस आ रहा है तो उसे हम सेल रिटर्न बोलते हैं। और अगर खरीदा हुआ सामान, मान लो आपने सामान खरीद रखा था किसी से, उसमें कुछ सामान ख़राब है, वो आपने वापस कर दिया, उसे हम परचेज रिटर्न बोलते हैं। अब वो तो बात ठीक है कि भाई सिंपल सा वर्ड है, सेल रिटर्न सेल को रिटर्न करना, परचेज रिटर्न परचेज को रिटर्न करना, लेकिन इसकी एंट्री कैसे करेंगे? परचेज रिटर्न की एंट्री आप दो प्रकार से कर सकते हो। अगर आप जर्नल वाउचर में आपने पहले जर्नल एंट्री की हुई है तो जर्नल वाउचर में उसकी आप यहाँ पर एंट्री कर सकते हो, आ, आपको Debit Note में आने की जरूरत नहीं है। अब ये Debit Note क्या होता है? देखो, Debit Note क्या है, एक स्पेशल परचेज रिटर्न के लिए बनाया गया है। यदि आप इन्वेंट्री मेंटेन करते हो, अगर आपकी कंपनी इन्वेंट्री मेंटेन करती है और इन्वेंट्री में आपने मतलब, मतलब परचेज वाउचर में आपने इन्वेंट्री के दौरान वहाँ पर एंट्री कर रखी थी, तो Debit Note या Debit Note वाउचर में उसकी एंट्री होगी। अगर आपने जर्नल एंट्री कर रखी है और मतलब अकाउंट ओनली की आपने एंट्री की हुई है, तो उसकी एंट्री आप जो है जर्नल वाउचर में करोगे। देखो, मैं यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं कर रहा हूँ, Debit Note में भी आप एंट्री कर सकते हो और जर्नल वाउचर में भी एंट्री कर सकते हो, दोनों में कर सकते हो, इच्छा है आपकी। लेकिन ध्यान ये देना होगा कि यदि आपने पहले जर्नल वाउचर में एंट्री की हुई है तो उसकी आप एंट्री Debit Note में नहीं कर सकते, ठीक है। अगर आपने, अगर आपकी कंपनी इन्वेंट्री मेंटेन करते हैं तो भी आप जर्नल वाउचर में नहीं कर सकते। लेकिन अभी हमारे जो लेक्चर चले हुए हैं करंट में, अभी अकाउंटिंग के चले हुए हैं, तो यहाँ पर मेरी इच्छा है मैं उसको Debit Note वाउचर में भी कर सकता हूँ और जर्नल वाउचर में भी कर सकता हूँ। दोनों वाउचर में करने पर एंट्री हमारी लीगल मानी जाएगी। तो यहाँ पर आपकी कंफ्यूजिंग दूर करने के लिए मैं Debit Note वाउचर में भी एक एंट्री करूँगा और परचेज वाउचर में भी एक एंट्री करूँगा। ठीक उसी प्रकार सेल एंट्री, जब सेल रिटर्न होती है तो उसकी एंट्री Credit Note में होती है।
लेकिन आप उसी एंट्री को जर्नल वाउचर में भी कर सकते हो। लेकिन जर्नल वाउचर में कब होएगी, जब आपने जर्नल में एंट्री कर रखी होती है या आपकी अकाउंटिंग ओनली जो है ट्रांजैक्शन चली हुई है, इन्वेंट्री की ट्रांजैक्शन नहीं है। देखो जर्नल में और जो अलग-अलग वाउचर होते हैं हमारे, जैसे पेमेंट का, सेल का और रिसिप्ट का, पेमेंट का, या जैसे अभी आप देख रहे हो Debit Note, Credit Note, इनमें क्या फ़र्क है। देखो जर्नल जो है कम्बिनेशन होता है ऑल वाउचर्स का, उसमें सारे वाउचर्स को कंबाइन करके हम एक जर्नल वाउचर तैयार कर सकते हैं। लेकिन परचेज में अलग परचेज की एंट्री होती है, सेल में अलग सेल की एंट्री होती है। साथ ही आप जर्नल मतलब आम एंट्री आप परचेज में, सेल वाउचर में या Debit Note में या Credit Note में कर सकते हो, जो कि इन्वेंट्री वाली भी हो सकती हैं और आपकी विदाउट इन्वेंट्री वाली भी हो सकती हैं, अकाउंटिंग वाली भी हो सकती हैं। लेकिन अगर आप इन्वेंट्री की आइटम या इन्वेंट्री की ट्रांजैक्शन जर्नल में कोशिश करोगे करने के लिए तो वो नहीं होंगी। बस यही मेन फ़र्क है, बाकी कोई फ़र्क नहीं होता जर्नल में और अदर वाउचर में। चलो ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए हम आपको अब एंट्री करके दिखा देते हैं। देखो यहाँ पर हमने कुछ सामान परचेज किया था, लास्ट एंट्री में मैंने आपको बता दिया था। जो येलो वाला है ये परचेज है, जो ये ग्रीन वाला है ये सेल है, ठीक है। और जो ये मैंने पिंक का रखा है ये रिटर्न है, इसमें चार आपको पिंक नज़र आ रहे होंगे। इन चार ट्रांजैक्शन को हम आपको करके दिखाएंगे। यहाँ पर पहले देख लेते हैं कि परचेज कौन सा है, सेल कौन सा, आपको ये ध्यान में रखना होगा। यहाँ पर मैंने बोट गुड्स फ्रॉम कमलेश पंद्रह हज़ार का कमलेश से सामान खरीदा था, ठीक है, और defective goods return to Kamlesh, और हमने दो हज़ार रुपये का उसको वापस कर दिया। तो इसको ट्रांजैक्शन को करने के लिए हम क्या करेंगे, टैली में आएंगे अपना। टैली में आने के बाद यहाँ पर मास्टर वाउचर्स में आएंगे हम। वाउचर्स में आने के बाद अब यहाँ पर Credit Note मेरा पहले से ही है, शायद आपका ना मिले, आपका कुछ इस प्रकार मिलेगा या आपका कुछ इस प्रकार मिलेगा। यहाँ पर परचेज या सेल हो सकता है। अब Debit Note या Credit Note को ऑन कैसे करेंगे या लेके कैसे आएंगे, क्योंकि यहाँ पर अगर आप जूम करोगे तो किसी भी वाउचर में आपको Debit Note और Credit Note नहीं दिखेंगे। देखो यहाँ पर एक एरो सा दिया गया होता है, इस एरो के अंदर ये होते हैं। या तो आप कीबोर्ड से इनकी शॉर्टकट की प्रेस कर सकते हो या आप डायरेक्ट यहाँ पर पेमेंट पे क्लिक करके भी आप Debit Note ले सकते हो। इसकी जो शॉर्टकट की है Debit Note की वो है एल्ट प्लस फाइव, ठीक है। जैसे मैं एल्ट प्रेस करूँगा तो कीबोर्ड से यहाँ पर इसके मोड चेंज हो जाते हैं। मैं एक बार जूम करके दिखाना चाहूँगा आपको। अगर आप यहाँ पर एल्ट प्रेस करते हो तो यहाँ पर देखो मैंने एल्ट प्रेस किया कीबोर्ड से तो हमारे जो है सभी मोड्स जो है चेंज हो गए हैं, ठीक है, देख पा रहे हो ना आप। तो यहाँ पर आप किसी भी प्रकार से मतलब एल्ट प्लस फाइव प्रेस कर लो या जैसे भी आपको ठीक लगता है आपने Debit Note और Credit Note यहाँ से आप ऑन कर सकते हो। फिलहाल हमने Debit Note ऑन कर लिया। अब एंट्री कैसे होगी, यहाँ पर पार्टी का नाम, नाम आएगा कि किस पार्टी को आपने माल वापस किया है। देखो Debit Note का मतलब होता है Purchase Return, सामान वापस कर रहे हो आप। तो हमारी जो ट्रांजैक्शन थी इसमें कमलेश को सामान वापस कर रहे हैं, तो कमलेश हमने सेलेक्ट कर लिया। ट्रैकिंग हम आपको आगे कराएंगे ऑर्डर प्रोसेसिंग में, इसको कंटिन्यू करते हैं और यहाँ पर कमलेश की डिटेल आ जाएगी, इसको भी एंटर करते हैं। अब यहाँ पर पार्टिकुलर में आप यहाँ पर परचेज भी ले सकते हो, ठीक है। किसी किसी जो है अकाउंटिंग के कोर्स में बताया जाता है कि आप यहाँ पर परचेज नहीं ले सकते जब आप Purchase Return कर रहे हो तो, लेकिन आप परचेज ले सकते हो। लेकिन फिलहाल के लिए हम Purchase Return का एक लेजर तैयार करेंगे, हमारे पास नहीं है तो हम Purchase Return का एक लेजर तैयार करेंगे, लेकिन अंडर वो परचेज ही आएगा, ठीक है। तो अल्ट प्लस सी, यहाँ पर purchase return, purchase return, purchase return under किसके आएगा, परचेज के। तो यहाँ पर परचेज एंटर और एंटर कर देते हैं फिलहाल के लिए। तो यहाँ पर Purchase Return आ गया हमारा, ठीक है, आप देख सकते हो। अब Purchase Return कितने का हुआ, I think two thousand का हुआ, तो यहाँ पर टू थाउजेंड हम एंटर कर देते हैं। यहाँ पर मैंने एंटर कर दिया और नरेशन देना चाहे तो दे सकते हैं। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये जो आया हुआ है ये कह रहा है कि भाई आपने जो बिल वाइज डिटेल होती है वो मैंने जब लेजर्स क्रिएट किया था कमलेश का तो यस कर रखा था, उसके अगेंस्ट आता है। अब यहाँ पर अगेंस्ट रेफरेंस पे आपने क्लिक करना है क्योंकि पहले से सेल हो रही होती है, ठीक है, पहले से सेल और परचेज हो रही होगी ना, तो यहाँ पर अपने आप आ जाएगा कि पंद्रह हज़ार रुपये बैलेंस है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अगेंस्ट रेफरेंस पे क्लिक करना और एंटर करके ओके कर देना है, बस, और कुछ नहीं करना। यानी जो पंद्रह हज़ार थे ना उसमें से दो हज़ार रुपये माइनस हो जाएंगे। अब मैंने Purchase Return आपको करके दिखाई Debit Note में, अब मैं एक जर्नल वाउचर में भी आपको Purchase Return करके दिखा देता हूँ। ये मैंने यहाँ से एफ सेवन प्रेस किया, जर्नल वाउचर खुल गया, ठीक है। अब यहाँ से मैंने इसका मोड चेंज करना बताया था आपको, यहाँ से आप इसका मोड चेंज करना चाहते हो, डेबिट में बाय टू की जगह कुछ और करना कर सकते हो, फिलहाल चलो बाय टू में भी कर सकते हैं हम। तो अगली एंट्री क्या है, Purchase Return की ओर देख लेते हैं। Purchase Return ये है मेरे पास ही रहा, परचेज गुड्स फ्रॉम सोहन, ठीक है, छः हज़ार रुपये का सामान है उधार में। देखो यहाँ पर मैंने उधार वाली एंट्री को ही लिया है Purchase Return और सेल रिटर्न में। ऐसा नहीं है कि हम कैश वाली एंट्री को नहीं कर सकते, लेकिन बहुत रेयर चांस होते हैं कि कैश वाली एंट्री जो है रिटर्न की जाए, ठीक है। ये आगे समझने वाली बात है, जब कैश रिटर्न, कैश मतलब कोई सामान बेचा गया है और वो रिटर्न आ रहा है, उसके पैसे दे, दिए जाते हैं तो किस ढंग से दिए जाते हैं। तो फिलहाल हमने जो उधार में सामान बेच रखा है, खरीद रखा है, उसकी रिटर्न की एंट्री मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर परचेज गुड्स फ्रॉम सोहन छः हज़ार रुपये का है। तो यहाँ पर आ, क्या किया हमने, सोहन से सामान ख़रीदा था और उसको हमने वापस कर दिया दो हज़ार रुपये का, ठीक है। तो इसकी मैं क्या करूँगा, जर्नल एंट्री करूँगा। तो क्या जर्नल एंट्री बनेगी यहाँ पर, तो यहाँ पर Sohan account debit to sale return, तो वही एंट्री आपको यहाँ पर करनी है। सोहन अकाउंट डेबिट, सोहन का खाता ये रहा, ठीक है। डेबिट में कितने, टू थाउजेंड, और यहाँ पर एंटर, और यहाँ पर क्या करेंगे हम, सेल रिटर्न, ठीक है। तो सेल रिटर्न का खाता, सेल रिटर्न का खाता बनाया नहीं, sorry sorry purchase return, sorry sorry purchase return, यहाँ पर Purchase Return, ठीक है। Sohan account debit to purchase return account credit, तो यहाँ पर एंटर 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 एंटर, ठीक है, हो गई। तो एक एंट्री मैंने करी Debit Note में और एक एंट्री करी मैंने जर्नल वाउचर में, लेकिन इसका हमारे सेल रजिस्टर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जब मैं आपको सेल दिखाऊंगा तो ये दो दो हज़ार रुपये वहाँ से घट चुके होंगे। अभी मैं आपको चेक करके भी दिखाऊंगा, सॉरी परचेज रजिस्टर, ठीक है। अब हम सेल रिटर्न की एंट्री कर लेते हैं। अब सेल रिटर्न में हमारे पास क्या है, यहाँ पर सेल रिटर्न में ये दो एंट्री है। यहाँ पर हरी को सामान बेचा गया है तीस हज़ार रुपये का और रवि को सामान बेचा गया है तीस हज़ार रुपये का, इन्होंने यहाँ पर वापस कर रखा है, ठीक है। तो एक में Credit Note में करूँगा, एक में जर्नल में करूँगा। तो कैसे करते हैं, वाउचर्स में आएंगे, एक Credit Note में करते हैं। Credit Note ऑन करने के लिए यहाँ पर आपको रिसिप्ट में आना होगा। रिसिप्ट में आने के बाद यहाँ पर एल्ट एफ सिक्स जो है इसकी शॉर्टकट की है। तो यहाँ पर जो है Credit Note ऑन हो गया। अब यहाँ पर भी देखो मोड इसके चेंज कर सकते हो आप, तो यहाँ पर मोड जो है आप चेंज कर सकते हो। अकाउंटिंग हमारा चला हुआ है तो अकाउंटिंग ही रखें यहाँ पर। अगर आप दूसरा करोगे तो आपको थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर Credit Note में अब क्या आएगा, तो यहाँ पर आएगा हमारा पार्टी नेम। तो सामान किसको वापस कर रहे हैं हम, हरी को। हरी को सामान वापस किया हमने, ठीक है। ट्रैकिंग को कंटिन्यू करते हैं और यहाँ पर हरी की डिटेल आ गई। और हरी को क्या किया, सेल रिटर्न किया। सेल रिटर्न का खाता हमने बना लिया है, नहीं बनाया तो alt plus C, sale return, sale return किसके अंडर जाएगा, सेल के, ठीक है। और एंटर करते हैं फिलहाल इसको। यहाँ पर सेल रिटर्न आ गया। कितने का जो है सामान रिटर्न हुआ था, टू थाउजेंड का, ठीक है। एक बार देख लेता हूँ, हाँ जी टू थाउजेंड का है हरी को। तो यहाँ पर एंटर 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 और एंटर हो भी गई, ठीक है। इस प्रकार होती है हमारी Credit Note की एंट्री। जितनी भी आपकी सेल रिटर्न हो रही होंगी वो आप इस प्रकार कर सकते हो। लेकिन जब हमारा इन्वेंट्री वाउचर चलेगा तब मैं आपको सेल रिटर्न यानी Debit Note या Credit Note दोबारा से कराऊंगा, लेकिन तब हम यहाँ पर मोड में आपको आइटम वाला करवाएंगे, आइटम इनवॉइस में। इसमें हमें कितनी आइटम जो है रिटर्न हुई है उसका हिसाब देना होता है।
अब देखो हमारी Credit Note में होगी एंट्री, अब एक जर्नल में भी करके देख लेते हैं सेल रिटर्न की। तो सेल रिटर्न की एंट्री क्या बनती है, तो सेल रिटर्न अकाउंट डेबिट और जो भी पार्टी का नाम है उसका अकाउंट क्रेडिट, यानी Ravi sale return account debit, Ravi account credit, इस वाले की ट्रांजैक्शन ये बनेगी चार हज़ार रुपये। तो यहाँ पर sale return account debit, sale return account debit, ठीक है, कितना यहाँ पर चार हज़ार और एंटर टू क्या था रवि, तो यहाँ पर रवि, रवि का खाता नहीं है मेरे पास, ओके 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 ओके, मैंने रवि की एंट्री करी ही नहीं थी, सॉरी मैंने रवि की एंट्री करी नहीं थी, इस वजह से ये आ रहा है। कोई बात नहीं, हम यहाँ पर खाता तो बना लेते हैं अल्ट प्लस रवि का। रवि जो है सामान बेचा गया इसको, तो सन्ड्री डेबिटर में, किस में जाएगा, सन्ड्री डेबिटर में। तो यहाँ पर इसको कंटिन्यू करते हैं। अब यहाँ पर जैसे मैं सेल रिटर्न करूँगा ना तो ये थोड़ा अकाउंटिंग में माइनस दिखाएगा जब हम इसको पीछे चेक करेंगे। तो इसके लिए हम क्या कर लेते हैं, पहले एक सेल की एंट्री कर लेते हैं। सेल की एंट्री हम सेल वाउचर्स में जाके भी कर सकते हैं और, और जर्नल में भी कर सकते हैं, दोनों में कर सकते हैं। तो यहाँ पर पार्टी नेम था हमारा रवि, और रवि को हम सामान बेच देते हैं क्योंकि रिटर्न तो कर दिया हमने और बेचा था नहीं। और कितने का बेच रखा है रवि को, यहाँ पर देखो ट्वेंटी थाउजेंड का, ट्वेंटी थाउजेंड का। तो सेल, सेल हुआ सामान ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है, और एंटर, ठीक है। ये तो मैंने रजिस्टर को चेक करना था इसलिए मैंने किया है। अब सेल रिटर्न भी होगी हमारी, परचेज रिटर्न भी होगी, Debit Note भी हो गया, Credit Note भी हो गया, यानी Debit Note को ही सेल रिटर्न बोला जाता है, ठीक है। आप उसको जर्नल में भी कर सकते हो और आप उसको Debit Note में भी कर सकते हो, दोनों में कर सकते हो, Credit Note में भी कर सकते हो। अब यहाँ पर मैंने अब चेक करना है कि ठीक है मैंने एंट्री तो कर दी, एक मैंने Credit Note में डाल के की या Debit Note में डाल के की और एक मैंने की जर्नल वाउचर में, लेकिन क्या उससे हमारा जो है सेल जो भी रिटर्न हुई थी वो वापस हुई है एक्चुअली में या नहीं, उसको जानने के लिए हम यहाँ पर रिपोर्ट में आएंगे। रिपोर्ट में आने के बाद यहाँ पर हम लेजर्स भी चेक करके दिखा देते हैं एक बार आपको सभी का। तो यहाँ पर हरी का चेक कर लेते हैं। तो हरी का यहाँ पर मैंने चेक किया तो यहाँ पर देखो हरी की जो है सेल रिटर्न हो चुकी है, तीस हज़ार रुपये का सामान बेचा गया था, सेल हुई थी। तो यहाँ पर दो हज़ार रुपये जो है माइनस हो चुके हैं सेल रिटर्न के, और बैलेंस जो है इसका अट्ठाईस हज़ार आ चुका है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा। अब तीस हज़ार नहीं देने आपने, इसको अट्ठाईस हज़ार रुपये पैसे देने हैं, सॉरी लेने हैं, देने हैं, डेबिटर है ना ये। और कौन था हमारे पास, और रवि है, ठीक है। रवि का देख लेते हैं क्या हाल है। रवि का जो है सेल रिटर्न मैंने पहले कर दी थी, इस वजह से ये आगे आया हुआ है, लेकिन कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं। यहाँ पर देखो आप, कि बीस हज़ार रुपये का सामान था और चार हज़ार रुपये का जो है सेल रिटर्न हो चुका है, यानी इसको बीस हज़ार रुपये पे नहीं करने हैं। रवि हमें कितने पैसे देगा, बीस का तो सामान हमने बेचा था, चार हज़ार का वापस कर दिया तो सोलह हज़ार, ठीक है। तो यहाँ पर आपको हर एक की डिटेल मैं चेक करके दिखा रहा हूँ। और कौन है हमारे पास, कमलेश है, ठीक है। तो यहाँ पर कमलेश का भी वही है, सामान खरीदा था हमने इससे पंद्रह हज़ार का, दो हज़ार रुपये का वापस कर दिया, कितने रह गए यहाँ पर, तेरह हज़ार, ठीक है, बिल्कुल सही चल रहा है। यानी चाहे आप Credit Note या Debit Note में एंट्री करो, चाहे आप जर्नल वाउचर में एंट्री करो, आपका सेम टू सेम आएगा। लेकिन कब, जब आप अकाउंटिंग ओनली की एंट्री करोगे। लेकिन जब इन्वेंट्री की एंट्री कल को आपको करनी पड़ सकती है तो आपको Debit Note और Credit Note ही यूज़ करना पड़ेगा। चलो अब हम थोड़ा सेल भी चेक कर लेते हैं हमारी। हम सेल रजिस्टर, रजिस्टर में भी जाके कर सकते हैं, यहाँ भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखो सेल हमारी वही है जो हमने की थी, ठीक है। अब सेल रिटर्न हो चुके हैं, यहाँ पर हम चेक कर सकते हैं सेल इतने की हुई थी, और सेल रजिस्टर चेक कर लेते हैं। अब सेल रजिस्टर में क्या दिखा रहा है हमारा, सेल रजिस्टर कहाँ है, ये रहा सेल रजिस्टर, ठीक है। तो यहाँ पर ये है हमारी सेल रजिस्टर। तो यानी जो भी हमने एंट्री की हुई है सेल में, परचेज में, वो एज it is show होंगी जैसे हमने की थी। ऐसा नहीं है कि अगर हम वाउचर्स की एंट्री, जैसे मैंने एक Credit Note में की और एक जर्नल में कर दी, उससे हमारे रजिस्टर पे या लेजर्स पे कोई इफेक्ट पड़ेगा, कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला, बिल्कुल एक्यूरेट बैलेंस आएगा जो सही तरीके से आना चाहिए। तो इस प्रकार आप सेल रिटर्न और Purchase Return की एंट्री कर सकते हो कि आपको जर्नल में करनी है या आपको Debit Note Credit Note में करनी है। वैसे मैं जो रेकमेंड करता हूँ या जो ज़्यादातर जो हमारे सीए हैं, अकाउंटेंट हैं, वो जो यूज़ करते हैं वो Debit Note Credit Note ही यूज़ करते हैं, क्योंकि उसमें अकाउंटिंग ओनली की भी एंट्री होती है और इन्वेंट्री की एंट्री भी हो जाती है, दोनों प्रकार की आप उसमें एंट्री कर सकते हो। तो आज मैंने आपको सिखाया कि किस प्रकार हम सेल रिटर्न और Purchase Return की एंट्री करेंगे। यदि आज की वीडियो, आज का लेक्चर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।